श्री सिवाई, नमस्तु बम हर हर महादेव दोस्तों, अगर आप काफी समस्या से परेसान हो या फिर कोई सी बीमारी हो जो जाने कानाम नहीं ले रही हो या फिर कोई इसी समस्या हो जिसको आप किसी को भी नई बता सकते हो यदि आप बहुत जादा तकलिप में हो बहुत जादा कष्ट हो रहा हो तो आप निचित रहिए जोकी last दिवर स्री अश्ट विनायक स्युमा पुलन कता जोकी अभी पुने माराष्ट में चल रही थी तो उसके आज लाश्ट दिवर जोकी पसुपती व्रत का काफी बेतर अगर आप बहुत सारी समस्या से परिशान होकर अन्त आ गयो तो आपको क्या करना है आपको पांच सोमार पसुपती व्रत करना है तो अब मैं आपको पसुपती व्रत करने के नियम बता देता हूँ आपको इस ब्रत को पांच सोमार करना है और आप इस ब्रत को किसी भी सोमार से श्टार्ट कर सकते हो सुबा के समय जल्दी उठकर इस्तनान कर अपने नस्दी की संकर जी के मंदिर में आपको चले जाना है वहाँ आपको संकर जी की पूजन अर्चिना वह अभी से करना है जिस थाली को आप सुबा मंदिर में पूजन करने के लिए लेकर गएते उसी थाली को गरपल लाकर रख दीजिए और आपको सुबा के समय फर्याल वगरा कल लेना है और अगर आप मीटे में फलफुरूड वगरा कुछ खाना चाते हो तो आपको खाल लेना है और फिर साम की समय आप जिस थाली को सुवा पूजन करने के लिए लेके गएते फिर साम को और इसी थाली में आपको छे दिये गी के रख लेने और साथ में आपको कुछ मीटा बना कर ले जाना है भोग के लिए और संकर भगवान के मंदिर में जाकर आपको उस मिटाई के तीन हिस्से कल लेना है और दो हिस्से को आपको मंदिर में रग देने और एक हिस्से को अपने साथ में घर और लेकर आ जाना है और आप जो छे दिये को मंदिर में लेकर गए थे उनमें से पास दिये को आपको मंदिर में लगा देना है पसुपती ब्रत का नाम लेकर और अपनी मनुकामना है बोल कर और जो एक दिया बचा है उसको अपने साथ में घर की ओल लेकर आ जाईए और आपको घर में प्रविश करते समय सीधे हाथ की और उस दिये को दर्वाजे के स्पास में लगा दीजिए और जब आप घर की अंदर आ जाओ फिर आप भोजन करो उस टाइम आपको जो परशाद आप मंदिर से लेकर आयो उस परशाद से आपका व्रत खोलना है इसे कहते हैं पसुपती व्रत इस व्रत को आपको पास सोमार करने से आपकी सारी मनुकामनाय पूर्ण हो जाती है इस पास सोमार व्रत करने से आपके सारे दूख तकलीप और परिसानिया सब दूर हो जाएंगी तो आई होप कि आपको ये पसुपती व्रत का विदी समझ में आया होगा तो अगर आपको ये पदिवरत को कर सकते हो तो पुझ जी पंडित प्रदीप जी मिसाज ने काफी बेतर अच्छा उपाई बता है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजी और चेनल पर आप नहे हो तो रेट बिटन के आइकन को भी सस्क्राइब कर द सब्सक्राइब।